नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं उसके अंदर आपको जो है snapchat यूज़ करते हैं और snapchat के अंदर जब आप अपना अकाउंट लॉगिन करने का ट्राई करते हैं तो आपको एक एरर देखने को मिलता होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, something went wrong, please try again later, support code C fourteen A. अगर आपको ये एरर आ रहा है आपके snapchat में लॉगिन करते टाइम तो आपको क्या करना है, यहाँ पर तीन से चार सॉल्यूशंस बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड एंड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बनेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए। सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मोबाइल की सेटिंग में आना है। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐप्स एंड परमिशन, इस पर आइएगा। ऊपर ऐप मैनेजर है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है आपका snapchat. तो यहाँ पर स्क्रॉल करके मैं snapchat को यूज़ कर लेता हूँ, सर्च कर लेता हूँ। snapchat आ चुका है, यहाँ पर इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सबसे ऊपर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, क्लियर ऑल डेटा, और इसको क्लियर कर दीजिएगा। जैसे ही आप snapchat को क्लियर कर देंगे then उसके बाद आपको बैक आना है और यहाँ पर परमिशंस देखने को मिल रहा है, आपको परमिशन पर आइएगा। Then जितनी भी परमिशंस आपको देखने को मिल रही हैं सभी को अलाउ कर दीजिएगा। यहाँ पर सभी परमिशंस को मैं अलाउ कर देता हूँ, आपको भी सभी परमिशंस को अलाउ कर देना है। आप देख सकते हैं microphone, call logs, nearby device और यहाँ पर फ़ोन। तो ऑलमोस्ट सब सभी जो परमिशंस आपको अलाउ कर देनी है। Then उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है। आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। Then अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है तो उसके बाद एक और काम कर सकते हैं। आपको जो है अपने आपके मोबाइल में फ्लाइट मोड जो होता है, एयरप्लेन मोड जिसको हम बोलते हैं, उसको एक बार ऑन करना होगा। कई बार होता क्या है, नेटवर्क इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, I mean internet की वजह से। अगर आपका इंटरनेट अच्छा खासा नहीं चलता है तो भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो आप एयरप्लेन मोड ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर ऑन करके फिर से मैंने ऑफ कर दिया है। या फिर आप किसी कनेक्शन से आ, किसी वाईफाई या हॉटस्पॉट को कनेक्ट होकर चेक कर सकते हैं। अगर आपका वो इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, मोबाइल डाटा से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी। तो आपको यहाँ पर ये काम ज़रूर से करके देख लेना है, इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम तो नहीं है। ये काम करने के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है, then उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है एक बार और यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर सिस्टम मैनेजमेंट आपको देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। Then यहाँ पर डेट एंड टाइम का ऑप्शन देखने को मिलता है, डेट एंड टाइम पर आइएगा और आपको करना क्या है, यहाँ पर आपकी डेट एंड टाइम चेक करनी है। अगर आपकी डेट एंड टाइम गलत है उसको ऑटो कर लीजिए, ऑटोमेटिक डेट एंड टाइम को ऑन कर दीजिए, आपकी date and time automatic set हो जाएगी और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना होगा। Then उसके बाद फाइनली अगर ये काम करने के बाद भी आपका काम नहीं बनता है तो फाइनली आपको एक काम करना होगा, आपको अपने snapchat पर आना है, लॉन्ग प्रेस करना है, आपको यहाँ से रिमूव करना है अपने snapchat को, अपने मोबाइल से उसको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आपको फिर से प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको snapchat को फिर से।
देखेंगे सॉल्व हो जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। सो गाइस बस आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.